नमस्कार किसान दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त मयूर पतेल और फार्मिंग टैक चैनल में आपका स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे कित नासक डवाईयों की पैकिंग के उपर रेड, यलो, ब्ल्यू और ग्रीन कलर के जो निशान छापे जाते है जो ट्राइंगल यानि टिकोने आकार में होता है, आखिर उसका मतलब क्या होता है, और कौन से कलर का निशान क्या दरसाता है हर किसान कितना सोको का उपयोग करता ही है, लेकिन इस लाल पिले निशान की और साइड ही ध्यान देते होंगी तो वीडियो छोटा सा है, मगर इसकी जानकारी रखना हर किसानों के लिए जरूरी है, तो वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखी और मैं यकिन के साथ कहता हूँ ति इस वीडियो को देखने के बाद आपका ध्यान भी कितना सक के उपर छपे इस निशान की और एक बार जरूर जाएगा खेटी वाड़ी से जुड़ी नई नई जानकारिया पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल बटन को भी डबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिलती रहे तो देखिए कितना सक डवाईयों के पैकिंग के उपर कुछ इस प्रकार के लाल, पिले, नीले और हरे इन में से कोई एक कलर का सिम्बोल बना हुआ होता है आपको बटा दें कि यह निसान दर्शाता है कि वो दवाई मानवजात और अन्य जानवरों के लिए कितने प्रमाण में गातक हो सकती है मतलब कि यह निसान दवाईयों में मौझूद जहर की तिवरता दर्शाता है दवाईयों में मौझूद जहर की तीवरता को इन ही चार रंगों में डिवाइड किया गया है तो इन में से लाल रंग वाले निसान की बाद करें तो जिसी भी दवाईयों के उपर लाल निसान छपा होता है वो दवाईयां बहुत ही ज्यादा जहरी लिए और घातक होती है अब पिले रंग के निसानवाली दवाईयों की बात करें तो इसमें भी जहर तो टेज ही होता है मगर जहर की तिवरता लाल निसानवाली दवाईयों से थोड़ी कम होती है इस पिले निसान वाली दवाईयों की 51 से लेकर 500 mg तक की मातरा प्रती kg वजन के हिसाब से इंसान या जानवरों के मुह में चली जाएं तो उस इंसान या जानवर को इसका असर हो सकता है नीले रंग के निसान वाली दवाईयां कम जहरीली होती है इसलिए जोखम की द्रस्ती से देखे तो ठोड़ी सेफ मानी जाती है इस ब्लू निसान वाली दवाईयों की 501 मिलिग्रम से लेकर 5000 मिलिग्रम मात्रा जानवर या इंसान के मुह में प्रती किलोग्रम वजन के हिसाब से चली जाए तो उस इंसान या जानवर को खतरा हो सकता है जबकि हरा निसान दर्शाई हुई दवाई सलामत होती है और उसके जहर की तीवरता बहुत ही साधारंसी होती है इस ग्रिन निसान वाली दवाईयों की 5000 मिलिग्राम से ज्यादा मात्रा प्रटी किलोग्राम वजन के हिसाब से इंसान या जानवर के मुँँ में अगर चली जाए तो उसे जहर की असर हो सकती है तो जहर की तीवड़ता के हिसाब से डवाईयों को इन चार रंगों में डिवाइड किया गया होटा है इन ही निसानों से पता लगाया जा सकता है कि पैकिंग के अंदर मौझूद डवाईया जहर की ताकत कितनी घाटक है उम्मिद है कि यह जानकारी हर किसानों के लिए जरूरी और उपयोगी बनी रहेगी और किसानों को जरूर कुछ न कुछ नया जानने को मिला होगा जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करके जाईए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा जै किसान जै हिंद